Namaskaram. तो पिछले जो लास्ट लेक्चर था हमारा, उसमें हम लोग ने कैलकुलेट किया Median को, और जो कि था अनग्रुप डाटा के बेस पे। ओके, अनग्रुप डाटा। ये लेक्चर में हम जो Median कैलकुलेट करेंगे वो रहेगा ग्रुप डाटा के बेस पे। सर अनग्रुप डाटा में और ग्रुप डाटा में डिफरेंस क्या है? तो अनग्रुप डाटा में जो डिफरेंस है वो है कि अनग्रुप डाटा में आपको सिर्फ फ्रीक्वेंसी दी रहेगी, मतलब फ्रीक्वेंसी यानी कि आपको सिर्फ वैल्यू दे रहे थे एक नंबर सिंपल लाइन में फाइव सेवन टेन टू थ्री ऐसे एक फ्रीक्वेंसी दी रहती है। ये हो गया आपका अनग्रुप डाटा का example. But sir group data में थोड़ा डिफरेंस रहता है। ग्रुप डाटा में क्या होता है ना कि क्लास इंटरवल्स भी दिए रहते हैं। ओके, फिर मैं आपको बता दूँ, आप लोगों ने आपके क्लास में फिफ्टी मार्क्स की एक एग्जाम हुई थी, तो आपको अगर कैलकुलेट करना है कि वन से जीरो से लेकर टेन तक कितने बच्चों को मार्क्स मिले, टेन से ट्वेंटी तक कितने बच्चों को मार्क्स मिले, तो वहाँ पे Median का यूज़ होता है और यहाँ पे अनग्रुप डाटा का यूज़ होता है। जैसे कि मैं अभी बताता हूँ आपको, अपने लोग ने फिफ्टी मार्क्स की एग्ज़ाम दी, फिफ्टी मार्क्स की एग्ज़ाम दी, तो एग्ज़ाम के मार्क्स कहाँ से कैलकुलेट होते हैं? जीरो से, zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty. Okay, ये हो गया आपका क्लास इंटरवल। ओके, ये क्लास इंटरवल हो गया। फिर उसके आगे आपको फ्रीक्वेंसी मिलती है। फ्रीक्वेंसी मिलती है मतलब कितने बच्चों को इसमें मार्क्स मिले। जैसे कि जीरो से टेन में बच्चों को फाइव बच फाइव पाँच पाँच जन को जीरो से टेन में मार्क्स मिले, टेन से ट्वेंटी को टेन से ट्वेंटी में आपको एक दस लोगों को मिल गए पकड़ो, बीस से तीस में एक पाँच लोगों को मिल गए, थर्टी से फोर्टी में एक टेन लोगों को मिल गए, और फिर वापस फोर्टी से फिफ्टी में सिर्फ दो लोगों को मिल गए। ओके, तो इसमें ऐसा रहता है। ओके, तो ये बन जाता है आपका एक्स या फिर आपकी फ्रीक्वेंसी। ओके, एक्स और फ्रीक्वेंसी। फिर उसके बाद अभी मैंने आपको बताया था कि Median में असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना रहता है। ओके, बट हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज तभी करते हैं जब अनग्रुप डाटा का हम प्रॉब्लम सॉल्व करते रहते हैं। बट ये जो हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं वो रहेगा ग्रुप डाटा का। ओके, तो ग्रुप डाटा में जब आप प्रॉब्लम सॉल्व करोगे तो उसको असेंडिंग ऑर्डर में नहीं अरेंज करना रहता, क्योंकि जब आप फ्रीक्वेंसी को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दोगे तो क्लास इंटरवल पूरा हिल जाएगा और आपका सॉल्यूशन पूरा का पूरा रॉन्ग हो जाएगा। तो ग्रुप डाटा में आपको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज नहीं करना। That clear? Next, अभी सबसे पहले हम देख लेते हैं अनग्रुप डाटा का फॉर्मूला। ये फॉर्मूला में कैसा है, पहले अनग्रुप डाटा का जो सॉरी ग्रुप डाटा का जो फॉर्मूला है वो उसमें सबसे पहले हमें कैलकुलेट करना पड़ता है क्लास Median. ओके, क्या कैलकुलेट करना पड़ता है? Class median. Median class मतलब जो मिडल क्लास है, ओके, जो मिडल मोस्ट क्लास है वो हमें कैलकुलेट करना पड़ता है। तो सर इसमें भी एन है। ओके, अब Median क्लास का फॉर्मूला देखो, N upon two observation, N upon two observation. Sir इसमें एन क्या रहेगा? ओके, एन मतलब number of total number of frequency, total number of frequency हमें निकालनी पड़ेगी। ओके, तो उसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा? Cumulative frequency. Okay, cumulative frequency. Sir ये कुछ तो नया दिखने को मिल रहा है, कुछ अलग ही है।
सर ज़रा एक्सप्लेन करोगे। ओके, तो इसमें क्या है ना कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बहुत सिंपल रहता है। Cumulative frequency is nothing nothing but the sum of frequency. Okay, जो पहला फ्रीक्वेंसी है, जैसे कि पहला क्लास है हमारा, ओके, ये पहला क्लास इंटरवल है, तो इसका जो फाइव रहेगा ये एज इट इज़ इधर चला जाएगा, ओके, एज इट इज़ इधर चला जाएगा फाइव। फिर फाइव प्लस टेन होगा, five plus ten how much, fifteen, तो फिफ्टीन इधर लिख देंगे। Fifteen plus five twenty, twenty plus ten thirty, thirty plus two thirty two. Okay, तो आपका सबमिशन कितना आ गया, thirty two. Okay, is that clear? तो हो गया आपका एन, तो n is equal to thirty two आया। ये तो एक रफ एग्जांपल है, मैं सिर्फ आपको एक एग्जांपल समझ, आपको सिर्फ समझना है इसमें कि आपको कैसे क्या क्या कैलकुलेट करना है। ओके, तो एन पता चल गया आपको कैसा नहीं फाइंड करना है, तो एन जब भी आपको मिल जाएगा तो आपको Median क्लास फाइंड करना है। अभी इसमें एन इज इक्वल टू कितना है आपका थर्टी टू, तो थर्टी टू डिवाइड बाय आप टू करोगे तो आपका आंसर आएगा सिक्सटीन। तो सिक्सटीन किधर जा रहा है सर, देखो सिक्सटीन इधर जाएगा। ओके, सिक्सटीन फिफ्टीन से कम, अभी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी देखना। ओके, जब आपको Median क्लास मिल जाएगा, एक बार आपको Median क्लास मिल जाएगा, फिर उसके बाद आपको फ्रीक्वेंसी चेक करना। ओके, तो आपका Median क्लास क्या है, सिक्सटीन, सिक्सटीन किधर जा रहा है, फिफ्टीन के अंदर जाएगा, नहीं जाएगा सर, सर ट्वेंटी के पहले आते हैं फिफ्टीन, तो हाँ ट्वेंटी के पहले, तो ये जो आपका क्लास इंटरवल बन जाएगा, ओके, ये आपका बन जाएगा क्लास Median क्लास बोल सकते हो या फिर क्लास इंटरवल भी बोल सकते हो। तो ये बन जाएगा आपका Median क्लास। एक बार आपको आपका Median क्लास मिल गया तो आपको सेकंड फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो सेकंड फॉर्मूला क्या है हमारा, median is equal to L. Sir यहाँ पे एल मतलब क्या होता है, एल मतलब जो आपका क्लास इंटरवल है, ओके, जो क्लास इंटरवल है twenty minus twenty is to thirty, twenty से थर्टी आपका क्लास इंटरवल है। तो क्लास इंटरवल में जो लोअर वैल्यू रहेगी ना, लोअर वैल्यू वो बन जाएगा आपका एल। Is that clear? फिर एच, सर एच क्या होता है, difference of class interval, difference of class interval मतलब थर्टी माइनस ट्वेंटी करोगे तो आपको आपका मिल जाएगा एच। तो यहाँ पे थर्टी माइनस आप ट्वेंटी करोगे तो आपका एच मिलेगा, H is equal to ten. Is that clear? फिर वापस आएगा फ्रीक्वेंसी। सर फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी क्या आएगी sir, frequency is nothing but your frequency. ये क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी क्या है, फाइव है, तो एफ, आपका एफ बन जाएगा five, F is equal to five. Is that clear? Okay, N, N as it is, N अपना पता है सर, एन जिधर भी आपको एन मिलेगा एन एक ही रहता है, क्वेश्चन में एन एक ही बार मिलेगा आपको, एक ही बार फाइंड करना रहता है। N is equal to thirty two है तो आपका एन हर जगह पे थर्टी टू ही रहेगा। तो सर अभी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, अभी सी एफ भी क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा, नहीं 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 नहीं, इधर गलती करते हैं बहुत से बच्चे गलती करते हैं, उनको क्या लगता है कि एक क्लास इंटरवल में आपको जितना भी दिया है उतने उठा के फॉर्मूला में डाल दो। नहीं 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 नहीं, ये सब बहुत ही कॉमन मिस्टेक बहुत ही बच्चे लोग करते हैं कि इधर का क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी उठा के डाल देते, बट हमें वो नहीं करना, हमें उसके पहले वाला जो क्लास इंटरवल रहता है ना उसका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लेना है। मतलब अभी हमारा जो क्लास Median आया है ये, ओके, तो उसके ऊपर वाला जो क्लास इंटरवल रहेगा ना उसका हमें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लेना है। मतलब इधर आपका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बन जाएगा फिफ्टीन।
Is that clear? तो जैसा आप इधर क्यू सी एफ बन जाएगा आपका 50, आपको सारे वैल्यूज आप पुट ऑन कर लोगे तो ऑटोमेटिकली आप जब सॉल्व करने जाओगे ना तो आपका आंसर मिल जाएगा। मैंने आपको पहले भी बताया कि Statistics में सिर्फ फॉर्मूला पढ़ के आना पड़ता है, बाकी आप वैल्यूज पुट ऑन करोगे ना तो आपका आंसर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। Statistics सॉल्व करने को बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। That clear? अभी हम एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिससे कि आपको और क्लेरिफिकेशन आ जाएगा। Okay, group data, you can see group data का मैंने अभी एक इधर एग्जांपल लिया आपको ताकि आप अच्छी तरीके से क्लेरिफाई कर लोगे। ओके, एग्जाम्स इन मार्क्स देखो मैंने दिया है एग्जाम इन मार्क्स, क्या है उसका क्लास इंटरवल ten zero to twenty, twenty to forty, forty to sixty, sixty to eighty, eighty to hundred. Okay, hundred marks का पेपर दिया बच्चों ने, बट उसमें से अभी कितने बच्चों को कितने मार्क्स आए वो हमें दिए। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 0 टू 20 में 4 बच्चों आए, और 20 टू 40 में 20 बच्चे आए, 40 टू 60 में 30 बच्चे आए, फिर 60 टू 80 में 40 बच्चे आए, फिर 80 टू 100 में 6 बच्चे आए। ओके, तो उसका हमें Median फाइंड करना है। ओके, Median फाइंड करना है। Okay, let's move forward. I hope you are understanding everything. Is बहुत सिंपल है, आपको एक बार क्वेश्चन समझ में आ गया ना क्या फाइंड करना है, Median फाइंड करना है। तो Median जब धीरे धीरे आप जब फाइंड करोगे ना तो ऑटोमेटिकली आप प्रैक्टिस करोगे ना तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में सबसे पहले हम उसको जो टेबल है उसको लिखेंगे as it is. Class interval, सिर्फ नाम चेंज होता है, आप मार्क्स इन एग्जाम भी लिखोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, but class interval is a perfect name और यू कैन राइट और it is a suitable word which use the examiner presentation. Okay, तो फ्रीक्वेंसी, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या बन जाएगा आपका फ्रीक्वेंसी एफ, ओके, और एक सी एफ, सी एफ बाद में डिस्कस करते हैं, पहले तो जो क्वेश्चन में दिया है वही उठा के डाल देना है। ओके, तो आपने लिख लिया तो ऑटोमेटिक क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आप फाइंड करोगे। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या आएगा आपका, 4 इधर एज इट इज चला जाएगा, 4 प्लस 20 24, 24 प्लस 30 54 आ गया, 54 प्लस 40 94 आ गया, 94 प्लस 6 100 आ गया। तो आपका इधर एन इज इक्वल टू क्या हो गया, 100। इज दैट क्लियर? 100 आ गया आपका। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे सबसे पहले हम क्या फाइंड करते हैं, Median क्लास। इसमें हमें Median क्लास कौन सा है वो फाइंड करना है। ओके, तो Median, Median क्लास का फॉर्मूला क्या है sir, N upon two, N upon two हमारा Median क्लास का फॉर्मूला है। तो Median कित-, एन कितना अपना 100 है, एन आपका 100 है। Is that clear? N 100 आ गया, 100 डिवाइड बाई 2 करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 50। ठीक है, आंसर आ गया 50। तो 50 अभी कौन से क्लास में जाता है वो देखने का, हमें क्या करना है, 50 कौन से क्लास इंटरवल में जाता है वो चेक करना है। तो 54 में जाता है नहीं जाता, 24 में जाता है नहीं जाता, 54 में जाता है 50, हाँ सर 54 में जाता है। तो ये जो क्लास इंटरवल है ये आपका बन गया Median क्लास। ओके, ये क्या बन गया आपका Median class. Is that clear? ये आपका बन गया Median क्लास। एक बार आपको आपका Median क्लास में बन मिल गया तो आप बाकी के जो फॉर्मूलेज में वैल्यूज पुट ऑन करने हैं वो आप ऑटोमेटिकली आपको सब पता चल जाएंगे। जैसे कि एल, इधर पे तो एल क्या आएगा, 40 आएगा सर, ओके राइट, 40 आ गया, लिख दिया 40। एच क्या है, पहले वैल्यूज लिख लेंगे ताकि आपको फॉर्मूले में नोट डाउन करने को ईजी चला जाएगा।
फिर एच, एच मैंने क्या बताया था, क्लास इंटरवल का डिफरेंस। क्लास इंटरवल का डिफरेंस निकालने का सब बहुत सिंपल है, सिक्सटी माइनस फोर्टी कितना आता है, सिक्सटी माइनस फोर्टी ट्वेंटी, लिख दिया मैंने twenty. Frequency is equal to thirty, तो फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू थर्टी मैंने बताया था क्या, क्लास इंटरवल का जो फ्रीक्वेंसी रहेगा वही आपका फ्रीक्वेंसी रहेगा। F is equal to thirty, F is equal to thirty लिख लिया। देखो देखो अभी इधर सी एफ, सी एफ मैंने कितना लिखा है ट्वेंटी फोर, लेकिन कुछ कुछ बच्चे क्या करेंगे पता है, एग्जाम में फिर भी मैंने इतना बताने के बाद भी ना फिफ्टी फोर ही लिख के आएंगे और एग्जाम में रॉन्ग आ जाएगा। मैंने बताया था जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी रहती है वो पिछले क्लास इंटरवल पे लेते लेनी रहती है, जो Median क्लास निकाला है ना उस पर नहीं लेनी रहती है, पिछला जो आपका क्लास इंटरवल रहेगा ना उस पर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लेनी रहती है। तो उसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी है ट्वेंटी फोर, ले लिया हम लोग ने ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो क्यूमुलेटिव सब सारे वैल्यूज मिल गए। फिर आपको फॉर्मूले इसमें पुट ऑन करने हैं, मैं इधर फॉर्मूला लिख लेता हूँ आपके लिए चाहिए तो M is equal to L plus H upon F bracket N upon two minus C F. Okay, ये आपका फॉर्मूला है। तो अभी आप फाइंड करते हैं एल कितना है हमारा सर फोर्टी लिख दिया। ओके, एल कितना था फोर्टी था लिख दिया। फिर उसके आगे क्या है एच, सर एच कितना मिला हमें फोर्टी मिला लिख दिया सर, सॉरी ट्वेंटी मिला दिया। फिर एफ कितना था थर्टी था सर लिख दिया। फिर वापिस कितना आया एन, एन कितना था ऊपर देख लेते हैं एक बार चाहिए तो, एन कितना था एन, एन हंड्रेड राइट हंड्रेड लिख दिया। फिर उसके बाद टू डिवाइड बाय टू फॉर्मूले में दिया है, इसके लिए हमें डिवाइड करना ही है, कुछ भी करो फॉर्मूला दिया है, फॉर्मूले में हम कुछ वेरिएशन नहीं कर सकते, जैसा फॉर्मूला दिया है हमें वैसा सॉल्व करना पड़ेगा। सी एफ कितना था, सी एफ हम लोग ने फाइंड किया था कितना था सर ट्वेंटी फोर था, ले लो। Is that clear? इतना सिंपल है, एक बार वैल्यू इतना भी आप कर लोगे ना तो भी आपको एक हाथ दो, अभी अगर चार मार्क का सम रहेगा ना तो आपको दो मार्क्स तो मिनिमम मिल ही जाएंगे। Is that clear? Let's move. तो अभी सबसे पहले Median फाइंड कर रहे हैं। Okay, median is equal to forty as it is लिख दिया क्योंकि पहले कैलकुलेट करना पड़ता है। तो ये जीरो जीरो माइनस हो जाए, कट हो जाएंगे, क्यों डिवाइड कर रहे हैं सर, डिवाइड में जीरो जीरो कट कर देते हैं, ये तो आप सभी लोग को पता ही होगा। जीरो जीरो डिवाइड बाय करेंगे तो कट हो जाएगा। फिर सर इधर फिफ्टी कहाँ से आ गया, ये फिफ्टी क्या है, हंड्रेड डिवाइड बाय टू करोगे तो आपको फिफ्टी आ जाएगा, फिफ्टी माइनस ट्वेंटी फोर बचेगा इधर। फिर अभी आगे बढ़ते हैं, M is equal to forty plus two upon three minus bracket twenty six. Sir bracket twenty six कहाँ से आ गया, ब्रैकेट ट्वेंटी सिक्स यहाँ से आया बेटा कि फिफ्टी माइनस आप अगर ट्वेंटी फोर करोगे तो आपके पास बचेगा ट्वेंटी सिक्स। ओके, तो ये ट्वेंटी सिक्स आप लोगों ने लिख दिया। ओके, तो ये ट्वेंटी सिक्स हम लोग ने इधर लिख दिया। तो अभी क्या करेंगे सर, इधर तो कुछ अलग ही आ गया। अभी इसको हम बचपन में हमें एक फ्रैक्शन का ये पढ़ा था, आप डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हो न्यूमरेटर को, इधर डिनोमिनेटर में वन रहता है, डायरेक्ट आप अगर मल्टीप्लाई करोगे तो twenty six into two divide by three करोगे तो आपको आंसर आएगा seventeen point three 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 three. Recurring है, ये रिकरिंग नंबर आ रहा है हमें, तो हमें सिर्फ स्टार्टिंग पॉइंट के बाद के सिर्फ दो डिजिट लेने, तो क्या सेवनटीन पॉइंट थ्री थ्री। ओके, तो forty plus seventeen point three three comes out to be M is equal to fifty seven point three, ये आपका आ गया Median. तो as compare to ungroup data ग्रुप डाटा का Median फाइंड करना थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड पड़ता है बच्चों को, क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारे फॉर्मूलेज आ, एक फॉर्मूला आ जाता है, दो फॉर्मूलेज डालने पड़ते हैं, फिर उसका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड करना पड़ता है, फिर उसके बाद आप, आप देखोगे तो बहुत सारे स्टेप्स बढ़ जाते हैं ऑटोमेटिकली। आप अगर अनग्रुप डाटा का Median कैलकुलेट करना चाहोगे तो आप लॉजिकली भी फाइंड कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था। अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ जाके देख लो, मैंने बहुत ही एकदम लास्ट में बताया मैंने, एकदम बहुत ही दो ट्रिक, एकदम इतने सिंपल ट्रिक बताया ना कि आप ऑटोमेटिकली आपका Median कैलकुलेट कर लोगे, उसमें कोई डाउट नहीं है। Okay, is that clear everyone? ये आपका हो गया Median कैलकुलेट करना, हमने Median कैलकुलेट कर लिया है। Median का जो ये टर्म है, ये जो Median इतना Statistics में यूज़ होता है कि बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यूज़ किया गया है उसको। इसके लिए मैंने पहला टॉपिक Median उठाया था और बच्चों को, बहुत बच्चों को कंफ्यूज होता है कि Median कैसा कैलकुलेट करते हैं। जो Mathematics में इतने अच्छे नहीं रहते उनको बहुत ही डिफिकल्ट पड़ता है। Statistics पार्ट है जो बहुत ही सिंपल है और स्कोरिंग है, तो जितना आप Statistics को प्रैक्टिस करोगे ना उतना आप बिल्डअप और लोगे और आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट बढ़ जाएगा। अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं ट्राई करूँगा आपके जितने ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व कर सकूँ मैं उतने ज़्यादा आपके प्रॉब्लम सॉल्व कर लूँगा। मैं पर्सनल प्रॉब्लम की बात नहीं कर रहा, मैं Mathematics रिलेटेड प्रॉब्लम की बात कर रहा हूँ। तो बोल दो कि सर मेरी गर्लफ्रेंड छोड़ के भाग गई, मेरे को हेल्प कर दो। I am not talking about personal problems. अगर आपको Mathematics रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम रहेगा तो प्लीज़ मुझे मैसेज करो, कमेंट करो, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी ज्वाइन हो सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, बहुत सारे लिंक्स है हमारे टेलीग्राम चैनल के, यूट्यूब चैनल के, इंस्टाग्राम चैनल के, बहुत सारे लिंक्स है। आपको जो जिधर आप कंफर्टेबल हो आप उधर से हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Is that clear? Thank you for the day. I hope everyone stay safe. Okay, stay safe.